तो दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी दाबेली की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये बाज़ार से कम दाम में बन करके तैयार हो जाती है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। साथ ही में हम बनाएंगे dabeli masala, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसे ईज़िली घर पर बना करके तैयार करके रख सकते हैं और कभी भी दाबेली बनाएं तो उसमें आप इसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दाबेली बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे इसका मसाला, और उसके लिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच खड़ी धनिया ली है और इसी के साथ में हम लेंगे एक चम्मच ज़ीरा, इसे भी हम साथ में ले लेते हैं। और एक चम्मच यहाँ पर मैंने लिया है सौंफ। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम सौंफ भी ऐड करेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और कुछ आपके पास अगर खड़े मसाले हैं तो आप इसे यहाँ पर ले सकते हैं, जैसे कि एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक बड़ी इलायची, चार पांच लौंग ले लेंगे, दो इलायची ले लेंगे छोटी वाली, एक चक्र फूल लिया है और थोड़े से यहाँ पर काली मिर्च मैंने ले लिया है। अब इन सबको हम इसके अंदर डाल देंगे। आप कोई भी खड़ा मसाला यहाँ पर ले सकते हैं। एक चम्मच हमने यहाँ पर लिया है सफ़ेद वाला तिल और तीन से चार चम्मच के करीब यहाँ पर हम ले लेंगे नारियल। नारियल का बुरादा जो आता है उसे मैंने यहाँ पर ले लिया है और इसे आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, थोड़ा बहुत ज़्यादा भी यहाँ पर ले सकते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, काला नमक डाल देंगे और थोड़ा सा यहाँ पर अमचूर का पाउडर लिया है और काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पर कलर के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे। चुटकी भर यहाँ पर हल्दी ले लेंगे और एक तेज़ पत्ता भी ले लेंगे। अब इन सबको हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे और उसके अंदर इसे हम डाल करके एक मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनिएगा, एकदम स्लो आंच पे इसे भूनिएगा, वरना जो हमारा नारियल है वो जलने लगेगा। थोड़ा सा इसे और कलरफुल बनाने के लिए इसमें मैं थोड़ा सा जो है यहाँ पर लाल मिर्च, काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें जो है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर स्किप भी कर सकते हैं, इसके बगैर भी आप बना सकते हैं। बस ये अच्छा देखने में लगे, थोड़ा सा लाल, बस इसीलिए इसे हम यूज करते हैं। और देखिए ये मसाला जो है अच्छे से रोस्ट हो गया था तो इसे मैंने प्लेट में यहाँ पर निकाल लिया है। और ये जो बड़ी इलायची है इसे हम क्या करेंगे, इसका छिलका जो है यहाँ पर छील करके निकाल देना है और अंदर का जो बीज है उसे हम यहाँ पर इस्तेमाल में ले लेंगे। और छिलके को आप वापस से जो है मसालेदानी में डाल दे डाल सकते हैं, इसे पीस सकते हैं वापस से। और देखिए यहाँ पर ये इसका जो बीज है वो मैंने निकाल लिया है और दालचीनी को भी एकदम छोटा-छोटा इस तरीके से तोड़ लेंगे, जिससे ये आसानी से जो है जार में पिस जाए। अब इसे हम मिक्सी जार में डाल देंगे। ये मसाला पूरी तरह से जो है ठंडा हो चुका है और अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर चीनी डाल देंगे और थोड़ा सा यहाँ पर सफ़ेद वाला नमक भी डाल देंगे। अब इन सबको हम क्या करेंगे, एकदम बारीक जो है यहाँ पर पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेना है। अब देखिए यहाँ पर ये मसाला जो है हमारा सूखा मसाला ये बन करके तैयार है। ये हमारा दाबेली का मेन मसाला है। दोस्तों आप इसे कभी भी बना करके रख सकते हैं और महीनों ये ख़राब नहीं होते हैं। आप इसे जब भी दाबेली बनाइए तो उसमें आप इसे यूज कर सकते हैं।
अब देखिए उसी मिक्सी जार में हम इसकी एक चटनी तैयार करेंगे। यहाँ पर लाल चटनी एक बनानी होती है। इसके लिए मैंने यहाँ पर जो है मिर्च को एक घंटे पहले ही पानी में भिगो करके रख दिया था, सूखी लाल मिर्च को, और थोड़े से यहाँ पर लहसुन डाल देंगे। दो से तीन चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर भुना हुआ मूंगफली लिया हुआ है। आधा नींबू का रस भी डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और इन सबको हम एकदम बारीक जो है पीस करके इसकी एक चटनी बना लेंगे। ये ये चटनी आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ये चटनी लगती है दोस्तों खाने में। इस दाबेली के साथ में ग्रीन चटनी यहाँ पर नहीं बनाई जाती है, सारी चीज़ें जो है लाल ही बनाई जाती हैं। इसका मसाला भी रेड होता है, चटनी भी रेड ही होती है। आप चाहे तो इसे और ज़्यादा लाल करने के लिए इसके अंदर जो है फूड कलर डाल सकते हैं या फिर कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ ज़्यादा कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर नहीं डालूँगी क्योंकि हम इसे घर पर बना करके खाएंगे, इसलिए ज़्यादा लाल मिर्ची का यूज़ यहाँ पर हमें नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे, उसी कढ़ाई के अंदर यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब जो है मूंगफली ली थी, भुनी हुई मूंगफली, और उसे छील करके टुकड़ों में कर लिया था। और इसके अंदर अब हम डाल देंगे स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चम्मच तेल डाल देंगे और जो हमने मसाला तैयार करके रखा था पाउडर वाला, उसे हम इसके अंदर एक से दो चम्मच के करीब डाल देंगे, जिससे जो हमारी मूंगफली है वो मसाला मूंगफली बन जाए, यानी मसाले में अच्छे से कोट हो जाए। और ये देखिए तैयार है हमारी मसाला मूंगफली। अब उसी कढ़ाई में हम क्या करेंगे, एक बड़ा चम्मच यहाँ पर हम और एक्स्ट्रा तेल डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने चार से पाँच जो है उबले हुए आलू रखे हुए थे, इसे हम इस तेल के अंदर जो है डाल देंगे। अब हम तैयार करेंगे इसका मसाला दाबेली का। स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और साथ में यहाँ पर मैंने इमली की खट्टी मीठी चटनी बना करके रखी हुई थी, इसे हम तीन से चार चम्मच के करीब इसके अंदर डाल देंगे, क्योंकि जो ये मसाला होता है दाबेली का वो थोड़ा सा मीठा होता है, खट्टा मीठा फ्लेवर में होता है, तो इस चटनी को हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों अगर आपको इस चटनी की रेसिपी देखनी है तो मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से जा कर के इसका वीडियो जो है देख सकते हैं। और देखिए यहाँ पर जो हमने पाउडर वाला जो मसाला तैयार करके रखा था उसे भी हम इसके साथ में जो है मिला देंगे। और अब हम डालेंगे इसमें जो हमने लाल वाली चटनी बना करके रखी थी उसे भी एक से दो चम्मच आप यहाँ पर मिला सकते हैं, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है। आधा नींबू का रस इसमें डाल देंगे, नींबू पूरी तरह से ऑप्शनल है दोस्तों, अगर आपको पसंद हो तो आप ज़रूर डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब इन सबको एकदम मिलाते हुए, मैश करते हुए इसे हमें एकदम इसको एकदम बारीक एकदम कर लेना है, जैसे कि इसकी जो बड़ी-बड़ी जो गुठलियाँ हैं वो नहीं दिखनी चाहिए इसके अंदर, एकदम बारीक हमें करना है, एकदम महीन, जैसे आलू का पेस्ट होता है बस वैसे ही हमें यहाँ पर इसे बना लेना है। अब देखिए दो मिनट के लिए इसे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो बड़े चम्मच, और इसे अच्छे से जो है भून लेंगे, क्योंकि जो ये आलू का मसाला होता है वो थोड़ा सा गीला होता है दाबेली का। अब देखिए यहाँ पर जो हमारा मसाला है वो तैयार है। इस तरीके से हमें इसे बना करके निकाल लेना है।
इसे थोड़ा सा और लाल करने के लिए इसके अंदर हम डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, और जिससे इसका कलर जो है एकदम बाज़ार जैसा आए और ये देखने में काफ़ी अच्छा लगे। अब देखिए यहाँ पर इसे डाल करके साथ में हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही थोड़ा सा मैंने यहाँ पर यूज़ किया है मिर्ची को, और ये तीखा बिल्कुल भी नहीं होता, सिर्फ कलर के लिए इसे हमें यूज़ करना होता है। और देखिए हमारा जो मसाला है वो तैयार है। यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम अब बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे एक थाली में ठंडा होने के लिए। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी दाबेली बनाने की सारी जो प्रोसेस है वो पूरी हो चुकी है, यानी कि सभी चीज़ें हमने यहाँ पर तैयार करके रख ली है। और जैसे कि हमने जो सूखा मसाला बनाया था और चटनी बनाई थी, मूंगफली बनाया हुआ था, थोड़ा सा सेव ले लेंगे बारीक वाला, इमली की खट्टी मीठी चटनी, अनारदाना, धनिया पत्ती और एक बारीक कटा हुआ प्याज यहाँ पर ले लिया है। इन सबको पहले से ही तैयार करके रख लेना है। और जो हमने आलू का मसाला तैयार करा था वो भी पूरी तरह से ठंडा हो चुका है, इसे भी हम अच्छे से सजा लेंगे। एकदम स्ट्रीट स्टाइल आज हम इसे सर्व करने वाले हैं। तो ये मसाले को इस तरीके से हमें सजा लेना है पहले से। इसके ऊपर हम डाल देंगे एक से दो चम्मच के करीब यहाँ पर नारियल का बुरादा डाल देंगे, थोड़ा सा प्याज डाल देना है, थोड़ा सा अनारदाना यहाँ पर डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक वाला सेव यहाँ पर डाल देना है और धनिया की पत्ती हम ऊपर से यहाँ पर डाल देंगे। अब आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और कलरफुल हमारा जो ये आलू का जो फीलिंग है वो बन करके तैयार हुआ है, यानी कि dabeli masala हमारा बन करके तैयार हो गया है। एकदम बाज़ार जैसा ये बना हुआ है दोस्तों, और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है ये। अब हमें यहाँ पर ले लेना है पाव, जो कि मेन यहाँ पर इसकी जान होती है, इसके बिना दाबेली हमारी बन ही नहीं सकती। पाव को हम यहाँ पर ले लेंगे और इस तरीके से इसे चाकू से बीच से जो है काट लेना है और एक हिस्सा हमें इसका छोड़ देना है जुड़ा हुआ, बाकी तीन हिस्सा हम यहाँ पर इसे इस तरीके से काट लेंगे और इसे हम खोल लेंगे। इसके बाद हम इसमें क्या करना है कि इसमें जो चटनियाँ हमने बना करके रखी है, एक तरफ हम अपनी ये लाल चटनी यहाँ पर लगा देंगे। अच्छे से इसे फैला देना है। एकदम बाज़ार जैसा हमारा जो ये दाबेली है वो बनता है दोस्तों, और बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी बनता है। मैं तो यही कहूँगी बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा जो है सफाई के साथ में ये बन जाता है घर पर, और बहुत सारा ये बन करके तैयार हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो हमारी इमली की खट्टी मीठी चटनी थी उसे भी मैंने यहाँ पर लगा दिया है। और अब इसके अंदर हमारा जो मसाला है, मैंने हमने जो आलू का मसाला तैयार करके रखा था उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। इस तरीके से इसमें हमें भर भर देना है फीलिंग को। और अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा जो है यहाँ पर बारीक वाला सेव डाल देंगे, थोड़ा सा यहाँ पर हम प्याज लगा देंगे, अनार का दाना लगा देंगे और जो हमने मूंगफली तैयार करके रखी थी मसाला मूंगफली उसे हम डाल देंगे। थोड़ा सा सूखा मसाला यहाँ पर डाल देना है लाल वाला। और इन सबको इस तरीके से जो है रखते हुए ये देखिए हमारी जो दाबेली है वो तैयार हो गई है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों। अभी ये प्रोसेस जो है यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ है दोस्तों। अभी हमें इस तरीके से जो है जितनी हमें दाबेली बनानी है उतनी हम बना करके इकट्ठा इस तरीके से रख लेंगे।
और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये लग रहा है देखने में, एकदम बाज़ार से भी ज़्यादा जो है ये अच्छा दिख रहा है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा था दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, एक तवा ले लेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे या फिर आप बटर भी डाल सकते हैं और इसे हम इसके ऊपर अपना जो हमारा दाबेली है उसे हम रख देंगे और दोनों साइड से अलट पलट करके इसे हम थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे, यानी कि बस दो से तीन मिनट इसे हमें जो है सेकना होता है। जब इस तरह से आप दाबेली को बना करके खाते हैं तो विश्वास मानिए दोस्तों, अगर एक बार आपने इस तरीके से बना करके खा लिया तो आप बाज़ार का दाबेली खाना तो भूल ही जाएंगे। और इतने से जो है फीलिंग से हमारे कम से कम जो है दस से पंद्रह जो है यहाँ पर दाबेली बन करके तैयार हो जाते हैं आराम से। और यहाँ पर देखिए जो है मैंने यहाँ पर सिर्फ आपको चार दाबेली अभी बना करके दिखाई है। अभी इसका काम जो है थोड़ा सा अभी अधूरा है। अब हम क्या करेंगे, इसको एकदम बाज़ार जैसा दिखाने के लिए इसके ऊपर थोड़ी सी चटनी लगा देंगे यहाँ पर इमली की, और इसमें हम जो सेव हमारे पास है बारीक वाला उसे हम इसके ऊपर जो है चिपका देंगे। इससे ये एकदम बाज़ार जैसा देखने में लगेगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा जो है स्वादिष्ट बनेगा। अब देखिए हमारे जो दाबेली है वो तैयार है। इसी तरीके से जो बाज़ार में दाबेली मिलती है बस इसी तरीके से बन करके तैयार हो जाती है दोस्तों। लेकिन जो हमारे बाज़ार की जो दाबेली होती है उसके अंदर कलर वगैरह कुछ ज़्यादा ही डाल करके लोग देते हैं, जो कि हमारे सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक होता है। तो लीजिए हमारी दाबेली जो है बन करके तैयार हो चुकी है। दोस्तों मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हमने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Thank you for watching.